संसद के विशेष सत्र में केंद्र सरकार महिला आरक्षण बिल लेकर आई, जो संसद के दोनों सदनों में पास हो गया। इसको लेकर सभी पार्टियाँ समर्थन तो कर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अलग अलग जाति धर्म की महिलाओं के लिए अलग अलग रिजर्वेशन की मांग कर मामले में पेच फंसाना चाहती हैं। महिला आरक्षण बिल और भारत कनाडा के बीच चल रही तल्खियों को लेकर विधान परिषद सदस्य लालजी निर्मल से बातचीत की हमारे वरिष्ठ संवाददाता पंकज तिवारी ने। महिला आरक्षण बिल पर क्या कुछ कहना है उनका, आइए सुनते हैं।
लालजी निर्मल जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर, बीजेपी सरकार महिला रिजर्वेशन बिल लेकर के आई है, इसको लेकर के सभी पार्टियाँ लगभग लगभग एक तरह से देखा जाए तो इसके पक्षधर भी रही हैं और तमाम तरह की बातें भी कर रही हैं कि इसमें हर वर्ग के लिए अलग रिजर्वेशन होना चाहिए। एक तरह से देखा जाए तो बीजेपी तो बिल लाई है, लेकिन इसका लाभ सभी पार्टियाँ लेना चाह रही हैं इस समय।
देखिए, महिला आरक्षण बिल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जो कैबिनेट में फैसला लिया गया, ये बहुत ही देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बिल है और नारी सशक्तिकरण के का ये धुरी बनेगा, क्योंकि एक लंबे समय से महिला आरक्षण बिल पे प्रयास हो रहा था। एक बार राज्यसभा से भी पारित हुआ, एक बार लोकसभा से भी पारित हुआ, किंतु कुछ लोग, खासकर से मैं नाम लेना चाहूँगा समाजवादी पार्टी का, जिन्होंने इसका पुरजोर विरोध किया, बल्कि उनके नेता स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव ने यहाँ तक कहा था कि अगर महिला आरक्षण बिल पास हो गया तो परकटी महिलाएँ संसद में दिखाई पड़ेंगी और बड़े घरों की महिलाएँ ही यहाँ पर आ पाएंगी। ये ख्याल पूरी तरह से गलत है और महिला आरक्षण बिल पारित होने से आ, सभी स्वाभाविक रूप से समाज के सभी लोगों को प्रतिनिधित्व मिलेगा और ओबीसी का आरक्षण संवैधानिक रूप से आज नहीं है लोकसभा और विधानसभाओं में। इसके बावजूद पिछड़े वर्गों की पर्याप्त संख्या है लोकसभा में, विधानसभा में पर्याप्त संख्या है, तो इस आधार पे विरोध करना ये उचित नहीं है। मुझे खुशी है कि लोकसभा में यह बिल पारित हो चुका है, आज स्वाभाविक रूप से राज्यसभा में भी पारित हो जाएगा।
सर, इस बिल का विरोध तो कोई पार्टी नहीं कर रही है, लेकिन उसमें एक रोड़ा डालना चाहती है कि हर वर्ग की महिलाओं के लिए, पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए, दलित महिलाओं के लिए, अल्पसंख्यक महिलाओं के लिए अलग रिजर्वेशन होना चाहिए। तो ये ये क्या लग रहा है कि इस बिल को थोड़ा सा लटकाने के लिए समाज में एक तरह से एक अलग तरह का मैसेज देने की कोशिश की जा रही है?
निश्चित रूप से देखिए, पिछड़े वर्गों के आरक्षण की बात करके और माइनॉरिटीज़ के आरक्षण की बात करके इस बिल को रोकने की कोशिश की जा रही है। धार्मिक आधार पे आरक्षण अनुमान्य नहीं है, ये सब जो सबको मालूम है, नहीं हो सकता। अगर आपने कर भी दिया तो सुप्रीम कोर्ट से उसे रोका जाएगा, सर्वविदित है। और पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण नहीं है, उसके लिए आपको अलग सर के बिल लेकर के आना पड़ेगा। तो यह जानते हुए भी ये पिछड़े वर्गों के आरक्षण की बात की जा रही है। जहाँ तक अनुसूचित जातियों का सवाल है, अनुसूचित जनजातियों का सवाल है, उनके लिए संवैधानिक आरक्षण है और इसमें तैंतीस परसेंट उन्हें अनुमन्य होगा।
सर, चूँकि महिला रिजर्वेशन बिल काफ़ी लंबे समय से अटका हुआ था और अब जाके बीजेपी गवर्नमेंट इसको लेके आई है। सबसे बड़ी बात है कि जो ये महिला रिजर्वेशन बिल है ये नए संसद भवन में इसको पेश किया गया है और नए संसद भवन को लेकर समाजवादी पार्टी के जो सांसद हैं शफीकुर रहमान बर्क, उनका कहना है कि वो सरकार से मांग करेंगे कि इसमें मुसलमानों को नमाज पढ़ने के लिए भी व्यवस्था की जाए। क्या ये पॉसिबल है? क्या ऐसी मांग जायज है?
देखिए, शफीक शफीकुर रहमान का जो ये बयान आया है वो नितांत बचकाना बयान है। सभी धर्मों के लोग अगर पार्लियामेंट और असेंबली में अपने इबादत गाह की डिमांड करने लगे तो ये तो कतई उचित नहीं कहा जा सकता और ये मुमकिन भी नहीं है, ये संभव भी नहीं है। यह केवल मुद्दों से ध्यान भटकाने की एक साजिश है इन लोगों की कि किसी प्रकार से इस बिल को रोका जा सके, इसमें व्यवधान उपस्थित हो सके, लेकिन उनकी ये मंशा कामयाब नहीं होने जा रही है और ये बिल पास हो रहा है और एक नए इतिहास का निर्माण हो रहा है।
सर, चूंकि भारत और कनाडा का रिश्ता इस समय गरमाया हुआ है, जब से जी ट्वेंटी के बाद जस्टिन ट्रूडो जो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो कनाडा गए तो भारत को लेकर के एक बहुत बेतुका बयान उन्होंने दे दिया कि वहाँ पे जो खालिस्तानी आतंकवादी की हत्या हुई थी उसमें भारत का हाथ है। हालांकि इस, इस मसले को लेकर के विदेश मंत्रालय ने खंडन भी किया है और सीधे सीधे कह दिया कि भारत, भारत का इसमें कोई रोल नहीं है और इस मामले को कनाडा अपने स्तर से समझे, अपने स्तर से जाँच करे। धीरे धीरे ये मामला तुल पकड़ता जा रहा है, इस, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, जो ट्रूडो ने राजनीतिक कारणों से ये बयान दिया है और किसी भी राष्ट्राध्यक्ष को किसी भी नेशन के खिलाफ बिना तथ्यों के इस प्रकार के बयान देना नितांत अनुचित है और इसीलिए दुनिया के किसी भी देश ने उनके बयान का समर्थन नहीं किया है और भारत इसको बहुत गंभीरता से देख रहा है। खालिस्तानियों को समर्थन देना, आतंकवादियों को अपने देश में समर्थन देना, यह बहुत ही अनुचित और निंदात्मक घटना है और हमें उम्मीद है कि हमारा देश, हमारे राजनयिक पूरी दुनिया के पैमाने पर इस इस मामले में रणनीति बनाएंगे और कनाडा को एक तरफा करेंगे।
एक आखिरी सवाल, आ, उत्तर प्रदेश में भी आ, जैसे जिस हिसाब से आ, नई संसद भवन देश को मिली है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत, उत्तर प्रदेश में भी आ, चर्चाएं तेज हो गई हैं कि नए विधानसभा की जरूरत है, क्योंकि आने वाले वक्त में जब परिसीमन होगा, विधानसभा सीटों को बढ़ाया जाएगा, तब जो है कि विधायकों को बैठने के लिए आ, सीटें कम पड़ेंगी और उसके लिए बेहतर तरीके का अत्याधुनिक विधानसभा होना जरूरी है। इसकी चर्चाएं तेज चल रही हैं, क्या कुछ है ये?
निश्चित रूप से नई संसद बनने के बाद यह आवश्यकता महसूस की जा रही है कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा भी एक भव्य विधानसभा होनी चाहिए, खासकर से चूँकि जो जनगणना होगी भविष्य में और उसमें सीटों की संख्या बढ़ेगी, उसके हिसाब से जो वर्तमान विधानसभा है वह कम पड़ेगी, इसलिए ये मशक्क़त शुरू कर दी गई है और सीजीसीटी में और ये दारुल सभा में और भी कुछ जगहों पे देखा जा रहा है कि ये उपयुक्तता कैसी होगी। मुझे उम्मीद है कि शीघ्र ही इस मामले में हमारी सरकार डिसीजन ले लेगी और आने वाले वर्षों में विधानसभा का एक भव्य रूप हमें देखने को मिलेगा।
बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे लालजी निर्मल जी, जिनका कहना था कि जिस तरह से कनाडा के प्रधानमंत्री ने भारत के ऊपर आरोप लगाया है, ये कहीं ना कहीं बेबुनियाद आरोप है और इसका जवाब भारत माकूल तरीके से देगा। वीडियो जर्नलिस्ट हरिराम जी के साथ पंकज तिवारी, AajKiKhabar, लखनऊ।